अगर आप बीमार हो और इलाज कराने के लिए अस्पताल जा रहे हो लेकिन वहाँ पर ये कह दिया जाए कि यहाँ पर मरीज ना आए क्योंकि बैट फुल होने की वज़े से आपका इलाज नहीं किया जा सकता है इसके लिए हमें खेद है तो फिर आप क्या करेंगे आप सोच रहे होंगे कि ऐसा हम क्यों कह रहे हैं तो ये खबर देखिए क्योंकि एमपी के अशोग नगर की सबसे बड़ी जिला अस्पताल में इन दिनों कुछ ऐसे ही खालाथ हैं बाकाइदा इसके लिए जिला अस्पताल में एक आदेश और एक बैनर लगाया गया है जिसमें लिखा है कि यहां इलाज कराने ना आए यहां बैट खाली नहीं है इस चस्पा आदेश का जहां सोशल मीडिया पर जम कर विरोध हुआ त तो कुछ गंटों के बाद इस आदेश को बापिस ले लिया गया लेकिन कोई भी अजिकारी इस पर कुछ भी कहने से बच्चते हुए नजर आए बताया जा रहा है कि यह सब कुछ अस्पताल में बढ़ती भीड को कम करने के लिए किया गया था वहीं इस मामले में एक आडि है अपना शे इंट्री वाला मरीजूं का क्या हूँ अटा दिया किसके नरेश पर लगा था लिए अच्छा तो फिर निर्देस प्लिए अच्छा तो फिर किसके निर्देश स्वेट गया? नहीं लगाने के पीछे क्या वोचक ता और वर इताने क्या उचक तो यह ता कि अ लेकिन इसने संदेश तो गलत गया है क्या विदाइक जी ने भी इस पर नाराज की जता ही और विदाइक जी ने भी कहा कि इस प्रकार के मतलब सार जने ग्रूप से सुचना पटल पर नहीं लगाने चाहिए इससे क्या है प्रसासन को मतलब जो है न सवालों के घरे में ख़ड प्रसासन को ट्रोल किया जा रहा है लोगों के दौरा तो इस विसे में क्या है कि एक संदेश ऐसा चला गया है कि अस्पताल प्रबंदर में आथ खड़े कर दिये बुले नहीं आप खड़े कर दिया होते हैं तो बोट से कहा है जी संकेत अब आपन कर रहा हैं वो तो बोचीज हो गई ना कि आपन बर्दी कर रहा है लेकिन अब वो ट्रोल हो गया वो तो यह क्या दो गंटे के लिए अशोक नगर से राहुल कुमार जैन की रेपोर्ट मुसीवत से अब घबराना नहीं आज ही अपने मोबाइल में प्ले स्टोर से डाउनलोड करें निर्भ्या सागर एप अपनी सेफटी का रखें खयाल स्टोर करने के बाद इसे ओपन करें और अपना पूरा नाम, इमेल आईडी, मोबाइल नमबर डाल कर पासवर्ट बनाएं और साइन अप करें सम्मिट बटन दबाते ही आपका रजिस्टेशन आप में हो जाएगा इसमें अपने सबसे नजदी की केर टेकर या परीजन का मोबाइल नमबर फीट कर एड एमरजेंसी कॉन्टेक्ट बटन प्रैस करें सारी प्रोसेस के बाद अगर आपको कहीं कोई परिशानी चाहे तो SOS लाल बटन दबाते ही आपकी सूचना कंट्रोल रूम समेथ परीजनों के पास पहुच जाएगी और तदकाल आपको मदद मिलेगी